Question number one, in figure P A and P B are tangent to circle drawn from an external point P. यहाँ पे फिगर में देखिए करा P A and P B tangent है जो कि एक्सटर्नल पॉइंट पी से ड्रा किया गया है। यहाँ पे आप ध्यान से देखिए पी से एक टेंजेंट पी ए और एक टेंजेंट पी बी। इसके बाद बोल रहा है कि C D is a third tangent touching the circle at Q. कह रहा है कि सी डी है जो एक और टेंजेंट है, थर्ड टेंजेंट, और सर्कल को क्यू पॉइंट पे टच कर रहा है। कह रहा है if P B equal to ten centimetre, यहाँ से देखिए पी बी ये वाला लेंथ वो दे रखा है टेन सेंटीमीटर, और बोला है सी क्यू टू सेंटीमीटर, तो सी क्यू ये वाला लेंथ दे रखा है टू सेंटीमीटर, और यहाँ बोला what is the length of P C, तो पी सी का लेंथ बताइए, ये वाला लेंथ। अच्छा बताइए पी बी और पी ए ये दोनों तो आपस में इक्वल होगा, एक्सटर्नल पॉइंट का टेंजेंट, यहाँ पे पी बी इक्वल हो जाएगा पी ए का, और दोनों का लेंथ कितना आएगा टेन सेंटीमीटर, तो ये भी आ गया टेन। अब यहाँ पे देखिए इस पॉइंट से दो टेंजेंट रहा हुआ, एक सी क्यू और एक सी ए, तो ये दोनों भी तो आपस में इक्वल नहीं होगा ना, तो ये टू है तो ये कितना हो जाएगा, ये भी टू हो जाएगा। हमसे पूछा पी सी का वैल्यू, तो यहाँ से पी सी का वैल्यू निकाल लीजिए, तो पूरा है टेन, टेन में से दो को घटाइए तो इसका वैल्यू निकल जाएगा, तो टेन माइनस टू, तो यहाँ से हो जाएगा eight centimetre. Question number second, two tangent T P and T Q are drawn from external point P to a circle with centre O as shown in figure. करा कि दो टेंजेंट एक्सटर्नल पॉइंट टी से, यहाँ पे देखिए टी पॉइंट से दो टेंजेंट, एक टी क्यू और एक टी पी ड्रा किया गया है एक सर्कल पे जिसका सेंटर है ओ। इसके बाद बोल रहा है कि if they are incline to each other at an angle of hundred degree, करा कि दोनों टेंजेंट है जो एक दूसरे पे हंड्रेड डिग्री पे इंक्लाइन है, मतलब दोनों के बीच जो एंगल बढ़ा वो बढ़ा हंड्रेड डिग्री, ये वाला पूरा एंगल। तो पूछा what is the value of P O Q, angle P O Q, ये वाला एंगल का देखिए इसका वैल्यू पूछा। तो आपको पता है ना कि दोनों टेंजेंट के बीच जो एंगल बनता है, सेंटर पे जो एंगल बनता है, दोनों एंगल का सम कितना होता है वन हंड्रेड एटी डिग्री, क्योंकि देखिए यहाँ पे रेडियस ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये भी परपेंडिकुलर हो जाएगा, तो नाइन्टी नाइन्टी एक सौ अस्सी, अब पूरा क्वाड्रिलेटरल में बनेगा तीन सौ साठ, तो एक सौ अस्सी तो खत्म हो गया, तो बचा एक सौ अस्सी, तो ये दोनों का सम होता है एक सौ अस्सी। तो आपको याद रखना है कि टेंजेंट के बीच जो एंगल बनता है और सेंटर पे जो एंगल बनता है, दोनों का जो सम होता है वो होता है वन हंड्रेड एट्टी डिग्री। तो यहाँ पे टेंजेंट के बीच एंगल बढ़ा हंड्रेड डिग्री और सेंटर पर वाला एंगल आपको निकालना है। यहाँ से हंड्रेड को ले जाकर माइनस करिए तो हो जाएगा वन एट्टी माइनस हंड्रेड, तो यहाँ पे एंगल हो जाएगा eighty degree. Question number three, what is the distance between two parallel tangent of a circle of radius four centimetre. करा एक सर्कल है, इस सर्कल का रेडियस दे रखा है फोर सेंटीमीटर, तो वो लग रहा है कि दो पैरेलल टेंजेंट के बीच का डिस्टेंस क्या होगा। तो जैसे पहले इसमें दो पैरेलल टेंजेंट ड्रा करिए, मान लेते हैं एक ये है और एक ये है, ये दोनों पैरेलल टेंजेंट हो गया।
और बोला कि ये दोनों के बीच का डिस्टेंस बताइए, तो यहाँ पे रेडियस को ज्वाइन करिए, ये वाला इधर, ये बीच में ओ है, ये वाला इधर, और रेडियस दे रखा था फोर, तो ये वाला भी लेंथ हो जाएगा फोर, ये वाला भी फोर, क्योंकि दोनों तो रेडियस ही है ना। अब यहाँ पे देखिए दोनों टेंजेंट के बीच का डिस्टेंस कितना आ गया, यहाँ मान लेते हैं कि एक टेंजेंट है ए बी और एक टेंजेंट है सी डी, ये पॉइंट पी और ये पॉइंट क्यू मान लीजिए। तो यहाँ पे देखिए दोनों टेंजेंट के बीच का डिस्टेंस कितना आ गया, फोर प्लस फोर एट, तो यहाँ पे हो जाएगा four plus four equal to eight centimetre. Question number four, the length of tangent from a point A at a distance of five centimetre from the centre of the circle is four centimetre. यहाँ पे लैंग्वेज को ध्यान से समझिए, करा कि the length of tangent from a point A, A point से एक टेंजेंट ड्रा किया गया है, इस टेंजेंट का लेंथ, और इसके बाद जो ए के बाद जो ये लिखा है ना कि at a distance of five centimetre from the centre, ये है इस पॉइंट के बारे में लिखा, इस ए पॉइंट के बारे में कि जो ए पॉइंट है वो सर्कल के सेंटर से पाँच सेंटीमीटर दूर है, और इज फोर सेंटीमीटर का मतलब वो ये टेंजेंट का लेंथ दे रखा है फोर सेंटीमीटर। इसको एक बार फिर से पढ़ते हैं, देखिए the length of tangent from a point A of a circle is four centimetre, मतलब एक सर्कल में ए पॉइंट से टेंजेंट ड्रा किया गया है और उस टेंजेंट का लेंथ है फोर सेंटीमीटर, और ये जो ए पॉइंट है वो सर्कल के सेंटर से पाँच सेंटीमीटर दूर है। तो मान लीजिए सर्कल का सेंटर यहाँ पे है ओ, और यहाँ पे कहीं पे आप ए पॉइंट ले लीजिए, इससे एक टेंजेंट ड्रा किया गया इस तरीके से। अब बोला कि जो ए पॉइंट है वो सर्कल के सेंटर से पाँच सेंटीमीटर दूर है, मतलब ये वाला डिस्टेंस दे रखा पाँच सेंटीमीटर और टेंजेंट का लेंथ दे रखा फोर सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा फोर सेंटीमीटर। यहाँ पे आप कुछ भी नाम ले लीजिए, यहाँ पे बी ले लेते हैं। तो हमसे बोला what is the radius of the circle, तो इस सर्कल का रेडियस क्या होगा, तो यहाँ से इसको मिला दीजिए ओ बी को, यही रेडियस होगा ना, ओ बी रेडियस होगा। यहाँ पे देखिए रेडियस जो होता है वो टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है, तो यहाँ पे 90 बन जाएगा। तो चलिए ट्रायंगल ए ओ बी में, इन ट्रायंगल ए ओ बी, तो यहाँ देखिए 90 के सामने कौन है, ओ ए, तो ये हो जाएगा हाइपोटेनस, तो यहाँ पे हो जाएगा ओ ए का square equal to A B का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर। तो यहाँ देखिए ओ ए का वैल्यू है फाइव, तो फाइव का square twenty five, A B है फोर, तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, और ओ बी है रेडियस, तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर। तो यहाँ पे सिक्सटीन को इधर ला के माइनस करिए तो आर स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा twenty five minus sixteen, nine आएगा, तो यहाँ से रेडियस आ जाएगा three centimetre. Question number five, what is the distance between two parallel tangent to a circle of radius five centimetre. करा एक रेडियस, एक सर्कल है जिसका रेडियस है फाइव सेंटीमीटर, इसमें पैरेलल टेंजेंट के बीच का डिस्टेंस बताइए। जैसे देखिए यहाँ पे मान लीजिए एक सर्कल है, इसमें पैरेलल टेंजेंट ड्रा करिए, एक टेंजेंट मान लेते हैं ये है ए बी, एक टेंजेंट और ड्रा करिए इस तरीके से, ये मान लीजिए सी डी है।
यहाँ पे रेडियस फाइव दे रखा है तो यहाँ पे इसको मिला दीजिए, यही वाला रेडियस होगा ना, ये है फाइव और नीचे ही मिला दीजिए, ये भी रेडियस है, ये भी हो जाएगा फाइव। ये मान लेते हैं पी है, ये क्यू पॉइंट है, ये बीच में वो आएगा। बोला था कि दोनों टेंजेंट के बीच का डिस्टेंस बताइए, तो दोनों टेंजेंट के बीच का डिस्टेंस कितना है, ये टोटल हो जाएगा पी क्यू, तो फाइव प्लस फाइव, तो यहाँ पे हो जाएगा five plus five, that means ten centimetre. Question number six, in question number one if P B equal to ten centimetre what is the perimeter of triangle P C D. करा क्वेश्चन नंबर वन, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन का फिगर यही है। इसमें बोला है कि पी बी का लेंथ है टेन सेंटीमीटर, ये देखिए पी बी ये वाला लेंथ दे रखा है टेन सेंटीमीटर। तो कह रहा what is the perimeter of triangle P C D, P C D यही वाला ट्रायंगल है ना पी सी डी। तो ये जो पी सी डी का जो ट्रायंगल का जो पेरीमीटर होता है वो टेंजेंट के लेंथ के दो गुना के इक्वल होता है। तो यहाँ पे टेंजेंट कौन है, एक पी बी है और एक पी ए है, और दोनों टेंजेंट तो आपस में इक्वल होता है। तो आप किसी भी टेंजेंट के लेंथ के दो गुना कर दीजिए, तो यहाँ पे इसका जो पेरीमीटर होगा two into P B, P B क्या है, इसका टेंजेंट है, इसका जो पेरीमीटर होगा हमेशा याद रखिएगा टेंजेंट के लेंथ के दो गुना होता है। That means two P B करिए या टू पी ए करिए, बात बराबर है। तो यहाँ पे हो जाएगा टू इंटू और पी बी का वैल्यू है टेन, तो यहाँ पे टेन पुट होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी। ये एक प्रूफ किया हुआ रिजल्ट है, ठीक है। आप इसका प्रूफ देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं एक्सरसाइज 8.2 का एग्जाम्पल नंबर 16, इसमें हम प्रूफ करके बताएं तो आप प्लेलिस्ट में जाके एक बार इसको देख सकते हैं। Question number seven, in figure C P and C Q are tangent to a circle with centre O. यहाँ पे देखिए करा है C P and C Q, तो यहाँ पे देखिए सी पी ये पूरा और सी क्यू इधर नीचे वाला, दोनों क्या है सर्कल का टेंजेंट है और ये सर्कल का सेंटर दे रखा है ओ। करा A R B is another tangent touching the circle at R. करा कि ए आर बी, देखिए ए आर बी एक और टेंजेंट है जो सर्कल को आर पॉइंट पे टच कर रहा है। इसके बाद बोला if C P equal to eleven centimetre, C P ये पूरा का लेंथ दे रखा है इलेवन इस टेंजेंट का। B C equal to seven centimetre, यहाँ पे देखिए बी सी ये वाला दे रखा है सेवन सेंटीमीटर। तो बोला then find the length of B R, तो बी आर का लेंथ बताइए, ये वाला लेंथ हमसे पूछा है। अच्छा आपको पता है कि ये जो एक्सटर्नल पॉइंट से जो टेंजेंट रहा होता है वो आपस में इक्वल होता है, तो सी पी और सी क्यू ये दोनों आपस में क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। C P equal to C Q और दोनों का लेंथ कितना होगा, इलेवन सेंटीमीटर ही होगा। तो ये देखिए सी क्यू का भी लेंथ हो जाएगा इलेवन सेंटीमीटर। अब यहाँ से बताइए बी पॉइंट से भी तो दो टेंजेंट रहा हुआ है छोटा छोटा, एक बी क्यू और एक बी आर, तो ये दोनों भी आपस में क्या होगा, इक्वल होगा, ये वाला और ये वाला, यहाँ से ये दोनों भी आपस में इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ से बताइए ये है इलेवन और ये है सेवन, तो यहाँ से बी क्यू का वैल्यू निकाल लीजिए, तो बी क्यू का वैल्यू कितना होगा, इलेवन में से सेवन घटाइए तो ये आ जाएगा फोर, तो यहाँ से बी क्यू का वैल्यू आ गया इलेवन माइनस सेवन, तो ये आ गया फोर सेंटीमीटर।
हमसे पूछा था बी आर का वैल्यू, तो बी क्यू और बी आर के आपस में इक्वल है ना, तो यहाँ पे लिखिए बी क्यू इक्वल है बी आर का, और बी क्यू का वैल्यू कितना है 4, तो यहाँ हो जाएगा 4 इक्वल टू बी आर, यानी बी आर का भी वैल्यू आएगा 4 centimetre. Question number 8, in figure triangle A B C is circumscribing a circle. करा फिगर में देखिए ट्रायंगल ए बी सी है जो सर्कल के चारों ओर सर्कमस्क्राइब है, मतलब ए बी सी है जो सर्कल के चारों ओर ड्रा किया गया है। तो बोला कि find the length of B C, तो बी सी का लेंथ बताइए। यहाँ पे देखिए बी सी, ये वाला लेंथ हमसे पूछा है। अब बताइए एक्सटर्नल पॉइंट से जो सर्कल पे टेंजेंट ड्रा होता है वो आपस में क्या होता है, इक्वल होता है। तो ये वाला टेंजेंट ये वाला टेंजेंट आपस में इक्वल होगा, तो ये 4, तो ये भी 4 हो जाएगा। इधर देखिए ये 3, तो ये भी 3 हो जाएगा। अब ये 4 है, ये पूरा 11 है, तो 11 में से 4 घटाइए तो ये आ जाएगा 7, और जब ये 7 आया तो ये भी कितना आ जाएगा, 7 आ जाएगा। हमसे पूछा था बी सी का वैल्यू, तो बी सी का वैल्यू ये दोनों को ऐड कर दीजिए, तो ये आ जाएगा 3 plus 7, that means 10। Question number 9, in figure C P and C Q are tangent from an external point C to a circle with centre O. करा है कि सी पी और सी क्यू दो टेंजेंट है एक्सटर्नल पॉइंट सी से, यहाँ से देखिए यहाँ से ड्रा हुआ है और एक सर्कल पे जिसका सेंटर है ओ। करा A B is another tangent which touches the circle at R. करा कि ए बी एक और दूसरा टेंजेंट है जो सर्कल को आर पॉइंट पे टच करा है। यहाँ पे देखिए ए बी है जो सर्कल को आर पॉइंट पे टच करा है। करा if C P equal to 11 centimetre, C P ये पूरा का लेंथ दे रखा है 11, तो ये हो गया 11 सेंटीमीटर। इसके बाद बोला बी आर 4 सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा 4। तो वो रहा find the length of B C, तो बी सी का लेंथ बताइए। यहाँ पे देखिए बी सी, इसका लेंथ हमसे पूछा है। अच्छा एक्सटर्नल पॉइंट से जो टेंजेंट रहा हुआ है दोनों का लेंथ तो आपस में इक्वल होगा, तो ये सी पी 11 है, तो यहाँ से सी क्यू भी कितना हो जाएगा, 11 हो जाएगा। यहाँ पे लिख लीजिए सी पी इक्वल होगा सी क्यू का, दोनों का लेंथ हो जाएगा 11 सेंटीमीटर। इसके बाद देखिए बी पॉइंट से भी तो दो टेंजेंट रहा हुआ है, एक बी क्यू और एक बी आर, तो ये दोनों का भी तो लेंथ आपस में इक्वल होगा, तो ये 4 है तो ये भी कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। यहाँ पे इसको भी लिख लीजिए बी क्यू इक्वल हो जाएगा बी आर का, ये दोनों का लेंथ हो जाएगा 4 सेंटीमीटर। इसके बाद देखिए आपसे पूछा बी सी, तो ये पूरा में से 4 को घटाइए तो बी सी निकल जाएगा, तो बी सी इक्वल टू हो जाएगा 11 minus 4, that means 7 centimetre. Question number 10, two concentric circles of radii A and B where A greater than B are given. यहाँ पे देखिए कह रहा है दो कंसेंट्रिक सर्कल है और इसका एक का रेडियस है ए और एक का रेडियस है बी, और यहाँ बोल रखा है कि ए का जो वैल्यू बी से बड़ा है, तो मतलब ए बड़ा है और बी छोटा है, यानी बड़ा वाला सर्कल का रेडियस ए हो जाएगा और छोटा वाला सर्कल का रेडियस बी हो जाएगा। यहाँ इसको इस तरीके से लिख लीजिए, जो बड़ा वाला रेडियस है वो ए है और जो छोटा वाला रेडियस है वो है बी।
इसके बाद देखिए करा कि find the length of the chord of the larger circle which touches the smaller circle. तो लार्जर सर्कल के कॉर्ड का लेंथ बताइए जो स्मॉलर सर्कल को टच कर रहा है। तो यहाँ देखिए लार्जर सर्कल यही है ना जो बाहर वाला सर्कल है, तो ये बोला इसके कॉर्ड का लेंथ बताइए जो स्मॉलर सर्कल को टच कर रहा है। तो यहाँ पे इसका कॉर्ड ड्रा करिए इस तरीके से जो स्मॉलर सर्कल को टच करे। तो यहाँ पे देखिए मान लेते हैं ए बी है जो कॉर्ड है बड़ा वाला सर्कल का, ये छोटा वाला सर्कल को इस पॉइंट पे टच करा, ये मान लेते हैं पी पॉइंट है, ये सेंटर हो जाएगा। तो यहाँ से आपको ए बी निकालना है, A B equal to what. यहाँ पे देखिए ओ पी को मिला दीजिए और यहाँ से ओ ए को भी मिला दीजिए, और मन है तो ओ बी को भी मिला सकते हैं या फिर नहीं भी मिला सकते हैं, आपका मर्जी। अब देखिए ओ पी यहाँ पे तो परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये छोटा वाला सर्कल का ये रेडियस है और ये छो-, ये जो ए बी है वो छोटा वाला सर्कल के लिए टेंजेंट का काम करेगा, तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा इधर भी और इधर भी। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको पता है कि अगर सेंटर से कॉर्ड पे कोई परपेंडिकुलर लाइन ड्रा किया जाता है तो वो कॉर्ड को क्या करता है, बाइसेक्ट करता, तो ये दोनों पार्ट आपस में क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। और इसके बाद देखिए यहाँ पे रेडियस दे रखा था, बड़ा वाला रेडियस है ए, यानी ये वाला बड़ा वाला ए हो जाएगा और छोटा वाला रेडियस है बी, तो ये वाला हो जाएगा बी। और यहाँ पे बड़ा 90, हमसे पूछा है ए बी का वैल्यू, तो यहाँ से ए पी का वैल्यू निकालिए और ए पी और बी पी दोनों तो आपस में इक्वल है। तो चलिए ट्रायंगल ओ पी ए में, in triangle O P A, तो यहाँ देखिए 90 के सामने है ओ ए, तो ये हो जाएगा ओ ए का square equal to O P का स्क्वायर प्लस ए पी का स्क्वायर। तो ओ ए का वैल्यू है ए, तो ये हो जाएगा A square equal to O P है बी, तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर, और ए पी तो आपको निकालना है तो ए पी की जगह तो ए पी ही रहेगा, तो यहाँ पे हो जाएगा ए पी का स्क्वायर इक्वल टू, ये देखिए बी स्क्वायर को इधर लाके माइनस करिए तो A square minus B square, तो यहाँ से ए पी इक्वल टू हो जाएगा under root A square minus B square. अब यहाँ पे देखिए इसका वैल्यू आ गया under root A square minus B square, और दोनों तो आपस में इक्वल है तो इसका वैल्यू तो वही ना आएगा under root A square minus B square. हमसे पूछा था ए बी का वैल्यू, तो ए बी का वैल्यू तो दोनों को ऐड कर दीजिए, ये हो जाएगा A P plus B P. तो यहाँ पे पुट करिए तो हो जाएगा under root A square minus B square plus under root A square minus B square. तो यहाँ पे दोनों को ऐड करिए, जैसे देखिए अगर फाइव प्लस फाइव को ऐड करना हो तो इसको आप लिख सकते हैं टू इंटू फाइव, दोनों सेम आएगा। अगर आपको ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी को ऐड करना है तो इसको आप लिख सकते हैं टू इंटू ट्वेंटी, दोनों सेम चीज़ है, यहाँ भी चालीस यहाँ भी चालीस। उसी प्रकार अगर दो नंबर को ऐड करना हो तो इसको आप लिख सकते हैं टू इंटू A square minus B square, तो यही हो जाएगा ए बी का value. Question number 11, in figure P A and P B are tangent to the circle with centre O. यहाँ पे देखिए फिगर में करा P A and P B एक सर्कल का टेंजेंट है और इसका सेंटर ओ है। इसका बाद बोला इस प्रकार है कि angle A P B equal to 50 degree, A P B ये वाला एंगल दे रखा है 50 डिग्री, तो बोला write the measure of angle O A B, O A B ये वाला एंगल का मेजरमेंट हमसे पूछा है। तो यहाँ पे आप क्या करिए कि पहले इसको ज्वाइन कर दीजिए ओ पी को, और देखिए यहाँ पे अगर इसको आप ज्वाइन नहीं भी करिएगा ना तब भी इसका आंसर आ जाएगा। जैसे छोड़िए इसको ज्वाइन मत करिए, कोई फायदा नहीं है, ज्वाइन करके भी आ जाएगा, बिना ज्वाइन करे हुए भी आ जाएगा। जैसे देखिए ये जो पी पॉइंट से जो टेंजेंट रहा हुआ है पी ए और पी बी, ये दोनों क्या होगा आपस में इक्वल होगा। तो पी ए के सामने ये वाला एंगल और पी बी के सामने ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल भी क्या हो जाएगा आपस में इक्वल हो जाएगा। यहाँ पे इसको डबल लाइन से कर देते हैं, ये दोनों एंगल भी आपस में इक्वल हो जाएगा। अब बताइए एक एंगल है 50 डिग्री, तो बाकी बचा कितना, तीनों का सम होता है 180 और एक है 50, तो बचा कितना 130, इतना ही बचा ना। इसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दीजिए तो ये आ जाएगा 65 65, मतलब ये वाला एंगल हो जाएगा 65 डिग्री और ये भी हो जाएगा 65 डिग्री। हमसे पूछा था ये वाला एंगल। अब बताइए ये जो रेडियस ओ ए है वो टेंजेंट पे क्या होता है परपेंडिकुलर होता है, 90 डिग्री बनाएगा, तो ये पूरा है 90 डिग्री जिसमें से इतना है 65, तो ये वाला नहीं निकल जाएगा, 90 माइनस 65 कर दीजिए तो ये आ जाएगा 25 degree. Question number 12, in figure P Q is a chord of circle and P T is the tangent at P. करा फिगर में देखिए पी क्यू है जो सर्कल का कॉर्ड है, ये भी देखिए पी क्यू कॉर्ड है, और पी टी है जो सर्कल का टेंजेंट है पी पॉइंट पे। करा इस प्रकार है कि angle Q P T equal to 60 degree, Q P T ये पूरा एंगल दे रखा है 60 डिग्री, ये वाला देखिए ये पूरा, तो बोल रहा है then find P R Q, P R Q ये वाला एंगल आपको निकालने बोला है। तो यहाँ पे देखिए आपको पता है कि ये जो रेडियस है और ये भी रेडियस है, ये दोनों क्या है रेडियस है ना, तो रेडियस ये आपस में इक्वल होगा, ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएगा। तो अब देखिए इस ट्रायंगल में ओ पी क्यू में जब दो साइड इक्वल है तो ये दोनों साइड का अपोजिट एंगल भी इक्वल होगा, तो इस रेडियस के सामने ये वाला एंगल और इस रेडियस के सामने ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल क्या होगा आपस में इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये जो रेडियस ओ पी है वो टेंजेंट पे क्या होता है परपेंडिकुलर होता है, तो ये पूरा कितना हो जाएगा, पूरा हो जाएगा 90 डिग्री। अब 90 डिग्री में से पूरा है 90 यहाँ से लेकर यहाँ तक, और जिसमें इतना है 60, तो ये वाला एंगल वो नहीं निकल जाएगा, पूरा 90 में से 60 को घटा दीजिए तो ये वाला निकल जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा 30 डिग्री, और चूंकि दोनों तो इक्वल है तो ये भी हो जाएगा 30 डिग्री। तो यहाँ से इसको नोट करिए।
एंगल ओ पी क्यू, ये एंगल का नाम क्या है, ओ पी क्यू, जो 30 आया था। तो ओ पी क्यू का वैल्यू कैसे आया, तो 90 माइनस 60 से, तो ये आ गया 30 डिग्री। और angle O P Q equal है ओ क्यू पी का, angle O P Q equal है एंगल ओ क्यू पी का, दोनों का वैल्यू कितना आ जाएगा 30 डिग्री। यहाँ भी 30 हो गया, यहाँ भी 30। अब आपको एंगल ओ का इसका वैल्यू बताना है, तो ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम होता है 180, ये 30 30 डेट में 60 हो गया, तो ये कितना होगा 120 होगा। 180 में से घटाइए इन दोनों को ऐड करके, तो यहाँ से एंगल ओ का वैल्यू हो जाएगा 180 माइनस 60, तो ये आ जाएगा 120 डिग्री। अब यहाँ पे देखिए आप एक कंस्ट्रक्शन ले सकते हैं, आप ले भी सकते हैं और नहीं भी ले सकते हैं, आपको हम दोनों तरीका से बताएंगे। पहले कंस्ट्रक्शन लेके बताते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ से आप एक कंस्ट्रक्शन ले लीजिए इस तरीके से, ये पॉइंट मान लेते हैं यू। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए आर्क पी क्यू को, ये देखिएगा आर्क पी क्यू को या पी आर क्यू को, तो यहाँ पे देखिएगा आर्क पी आर क्यू से सेंटर पे एंगल बढ़ रहा है, ये एंगल आया था 120 डिग्री। इसी आर्क पी आर क्यू से सरकमफ्रेंस पे भी एंगल बढ़ रहा, तो आपको पता है कि अगर सेम आर्क से सेंटर पे एंगल बनता है, सेम आर्क से सरकमफ्रेंस पे एंगल बनता है, तो जो सरकमफ्रेंस का जो एंगल होता है वो सेंटर के एंगल का हाफ होता है। तो यहाँ पे देखिए same arc P R Q से सेंटर पे भी बढ़ रहा, same arc P R Q से सरकमफ्रेंस भी बढ़ रहा, तो ये 120 है, तो ये कितना हो जाएगा 60 हो जाएगा। तो यहाँ एंगल you equal to आ गया 60 डिग्री, ये हो जाएगा angle formed by same arc. यहाँ पे आर्क का नाम लिख दीजिए पी आर क्यू। इसके बाद देखिए तो ये आ गया 60, हमको निकालना है ये वाला। अब यहाँ से ध्यान से देखिए तो पी आर क्यू यू ये क्या है, एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है ना। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल किसे कहते हैं, अगर कोई किसी सर्कल में कोई क्वाड्रिलेटरल ड्रा हुआ है, उस क्वाड्रिलेटरल का जो चारों वर्टाइसेस है वो सर्कल पे लाई कर रहा है, तो इस क्वाड्रिलेटरल को बोला जाता है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में आपको याद रखना है कि अपोजिट एंगल का सम होता है 180 डिग्री, ये दोनों एंगल का सम, इधर अपोजिट होगा ये दोनों एंगल, तो इसका भी सम होगा 180 डिग्री। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ भी आप देख रहे हैं कि पी आर क्यू यू ये चारों पॉइंट कहाँ पे लाई कर रहा है, साइकिल ये सर्कल पे, तो ये हो जाएगा साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। तो P R Q U is a cyclic quadrilateral. So यहाँ पे देखिए ये दोनों अपोजिट एंगल है, तो इसका एंगल का सम कितना हो जाएगा 180 डिग्री। तो यहाँ पे हो जाएगा angle U plus angle R equal to 180 degree. यहाँ पे देखिए एंगल यू का वैल्यू है 60 और एंगल आर तो आपको निकालना ही है, इक्वल टू 180 डिग्री। यहाँ से 60 को उधर ले जाकर माइनस करिए तो एंगल आर इक्वल टू हो जाएगा 180 माइनस 60, तो यहाँ पे एंगल आर का वैल्यू आएगा 120 डिग्री।
इसी को देखिए सेकेंड मेथड से, यहाँ पे ये दे रखा था 60 डिग्री और बोला था एंगल आर का वैल्यू बताइए, ये वाला एंगल का वैल्यू। तो देखिए ये पूरा बनेगा 90 डिग्री, तो ये हो गया था 90 माइनस सिक्सटी, तो ये वाला एंगल आ गया था 30 डिग्री। और ये दोनों एंगल आपस में क्या इक्वल है, तो ये 30 तो ये भी 30, क्योंकि ये दोनों रेडियस आपस में इक्वल है, तो इसके अपोजिट एंगल भी आपस में इक्वल। तो ये 30 30, तो ये कितना हो जाएगा 60, तो 180 माइनस सिक्सटी, तो ये आ जाएगा 120। और अब बताइए पूरा राउंड में कितना बनता है 360, तो 360 में से 120 को घटाइए तो ये आ जाएगा 240। तो ये जो इस साइड का जो एंगल बनेगा ये एंगल बनेगा 240 डिग्री। अब उसमें क्या किए थे कि यहाँ पे कंस्ट्रक्शन ले लिए थे, लेकिन यहाँ पे कंस्ट्रक्शन आपको नहीं लेना है। यहाँ देखिए आर्क पी क्यू को, जो आर्क पी क्यू इस तरफ आप देख रहे थे उस टाइम माइनर आर्क को देख रहे थे ना, इस टा-, इस टाइम आप मेजर आर्क को देखिए, ये वाला आर्क पी क्यू इस साइड, तो ये आर्क पी क्यू सेंटर पे कौन वाला एंगल बना रहा है, यही वाला एंगल बना रहा है ना। देखिए तो ध्यान से, अगर आप इस आर्क को देखिएगा, ये मेजर आर्क को, तो ये मेजर आर्क पी क्यू ये वाला है, ये major arc P Q centre पे ये वाला एंगल बना रहा है 240 डिग्री। और यही मेजर आर्क से सरकमफ्रेंस पे एंगल बढ़ रहा है ये वाला आर, ध्यान से देखिए नहीं बढ़ रहा ये वाला एंगल आर इसी आर्क से ना बढ़ रहा, इसी आर्क से एक ये सेंटर पे बढ़ रहा और इसी आर्क से एक सरकमफ्रेंस पे बढ़ रहा। तो ये है 240, तो इसका ये हाफ हो जाएगा, तो 240 का हाफ कितना होगा 120, तो ये हो जाएगा 120 डिग्री।